तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ phone pe se paise kaise bhejte हैं। अगर आप भी अपने phone pe se किसी को पैसा भेजना चाहते हो तो इस वीडियो में मैं आपको सबसे आसान तरीके से समझाने वाला हूँ कि phone pe se paise kaise bhejte हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो phone pe से दोस्तों आप पांच तरीके से पैसे भेज सकते हो। सबसे पहला तरीका है यहाँ पे क्यूआर कोड स्कैन करके, और दूसरा तरीका है मोबाइल नंबर से पैसा भेजना, और तीसरा तरीका है अगर आप किसी को बैंक में पैसे भेज रहे हो तो, और चौथा तरीका है यहाँ पे यूपीआई आईडी डाल के पैसा भेजना, और जो पांचवा तरीका है वो यहाँ पे अपने अकाउंट में पैसा भेजना। तो यहाँ पे पांचों तरीके में आपको आसानी से एक एक करके समझाने वाला हूँ कि कैसे आप phone pe se paise bheje सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जो सबसे पहला तरीका है क्यूआर कोड स्कैन करके, वो यहाँ पे ऊपर है। तो यहाँ पे अगर आप कहाँ पर जाते हो किसी जगह पर, वहाँ पर क्यूआर कोड लगा है और उसको स्कैन करके आप पैसा भेजना चाहते हो या फिर किसी का क्यूआर कोड स्कैन करके उसको पैसा भेजना है, तो यहाँ पे ऊपर वाले पर टच करना है, क्यूआर कोड लिखा है यहाँ पे, ठीक है, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे अलाउ करना है। उसके बाद आपका क्यूआर कोड जो भी होगा वो स्कैन होना शुरू हो जाएगा और स्कैन करके आप आसानी से पैसे भेज सकते हो। तो चलिए मैं आपको दूसरा तरीका बता देता हूँ। दूसरा तरीका है यहाँ पे मोबाइल नंबर से पैसा भेजना। अगर आप किसी को मोबाइल नंबर से पैसे भेजना चाहते हो तो यहाँ पे लिखा है टू मोबाइल नंबर, तो इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का जाएगा। अब यहाँ पे प्लस वाला आइकन है नीचे, तो आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है। प्लस वाले आइकन पर क्लिक करते ही अगर आपके मोबाइल में वो नंबर सेव है जिसको आप पैसा भेजना चाहते हो तो यहाँ पे नीचे आ जाएगा। लेकिन वो नंबर अगर सेव नहीं है तो यहाँ पे ऊपर आपको एंटर अ मोबाइल नंबर लिखा है, यहाँ पे उसका नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद आपके सामने इस तरह का जाएगा। अब यहाँ पे नीचे एंटर अमाउंट लिखा है तो यहाँ पे एंटर अमाउंट पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको अमाउंट डाल देना है। जितना पैसा आप भेजना चाहते हो मोबाइल नंबर से उतना अमाउंट यहाँ पे आपको डाल देना है, ठीक है। तो मैं आपको दिखाने के लिए सिर्फ ये भेज रहा हूँ। तो यहाँ पे हमने दस रुपये डाल दिए हैं। उसके बाद यहाँ पे पे पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपके सामने इस तरह का जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों आपको बोलेगा एंटर यूपीआई पिन, तो यहाँ पे आपको अपना यूपीआई पिन एंटर करना होगा। तो चलिए हम अपना यूपीआई पिन एंटर कर देते हैं चार डिजिट का।
यूपीआई पिन डालने के बाद यहाँ पर क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे कनेक्टिंग होगा और आपके पैसे यहाँ पे सक्सेसफुली सेंड हो जाएंगे इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं तीसरा तरीका। अगर आप किसी को बैंक अकाउंट में पैसे भेजना चाहते हो तो यहाँ पे आपको टू बैंक अकाउंट पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का जाएगा। अब यहाँ पे नीचे ऐड अकाउंट का ऑप्शन है तो इस पर क्लिक कर देना है और जिसको भी आप पैसे भेज रहे हो उसका किस बैंक में अकाउंट है उस बैंक को आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। सारे के सारे बैंक की यहाँ पे लिस्ट आ जाएगी। तो यहाँ पे अब हम स्टेट बैंक को सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे अकाउंट नंबर डालना है वही और वही अकाउंट नीचे भी आपको डालना है कंफर्म अकाउंट नंबर पे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको आईएफएससी कोड डालना है, जिस बैंक में आप पैसे भेज रहे हो उस बैंक का आईएफएससी कोड। उसके बाद नीचे अकाउंट होल्डर नेम, जिसको आप पैसे भेज रहे हो उसका नाम डालना है और नीचे कंफर्म कर देना है। कंफर्म करने के बाद दोस्तों आपको अमाउंट डाल देना है और प्रोसेस करना है। आपके पैसे सेंड हो जाएंगे, ट्रांसफ़र हो जाएंगे। अगर आप किसी को, मैं आपको चौथा तरीका बता देता हूँ, अगर आप किसी को यूपीआई आईडी से पैसे भेजना चाहते हो तो यहाँ पे यूपीआई आईडी का ऑप्शन मिलता है। यूपीआई आईडी पर क्लिक कर दीजिए और नीचे ऐड यूपीआई आईडी पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद जिसको भी आप यूपीआई आईडी से पैसे भेजना चाहते हो वो यहाँ पे यूपीआई आईडी डाल के वेरीफाई कर दीजिए। उसके बाद आप अमाउंट डाल दीजिए और उसके बाद यहाँ पे प्रोसेस कर दीजिए, आपके पैसे सेंड हो जाएंगे, भेज जाएंगे। और अगर आप किसी को, और मैं आपको पांचवा तरीका भी बता देता हूं जिससे कि आप पैसे भेज सकते हो। यहाँ पे मिलता है एक ऑप्शन टू सेल्फ अकाउंट, यानी कि अगर आप अपना दूसरा अकाउंट में पैसे भेजना चाहते हो, आप खुद, आपका खुद का ही अकाउंट है लेकिन दूसरा अकाउंट है दूसरी बैंक में, तो यहाँ पे आपको टू सेल्फ अकाउंट पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पे ऐड बैंक अकाउंट पर क्लिक कर दीजिए और जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है उस बैंक को आपको सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट ऐड कर लेना है। उसके बाद आप आराम से अपने बैंक में पैसे ट्रांसफर कर सकते हो। तो ये थे पांच तरीके phone pe se paise bhejne के। अगर आप भी किसी को phone pe se paise भेजना चाहते हो तो इन पांचों तरीके से पैसे भेज सकते हो। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना। हम मिलते हैं नई टेक्नोलॉजी के वीडियो के साथ।